Disclaimer this channel does not promote or encourage any illegal activities all contents provided by this channel is meant for educational purposes only वीडियो को आप थोड़ा ध्यान से देखेगा ताकि दोस्तों आपको सारी बाते समझ में आ जाए तो चलिए अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट मैं आपको बताऊंगे कौन सी ट्रिक है किस तरीके से आप इने यूज कर सकते हो तो आपका जो स्टोरिज पहले फुल बताता प्रो यह जो अप्लिकेशन है दोस्तों गूगल प्ले स्टोर पे कम से कम 300 रुपे की अप्लिकेशन है तो जैसी दोस्तों इस एप्लिकेशन को आप अपने फोन में ओपन करोगे तो यहाँ पर आपके सामने दो आप्शन आ जाते हैं सिंगल फाइल और एंटायर फोल्डर तो यहाँ पर दोस्तों आपको चूज करना एंटायर फोल्डर और जैसी दोस्तों आप एंटायर फोल्डर चूज करेंगे तो यहाँ पर आपको ब्राउज के ओप्शन पे क्लिक करना है तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपने म्यूजिक का फोल्डर चूज करना है तो यह है वो शो होईंगे ठीक है तो यहाँ पर मैं इस music के उपर क्लिक कर लेता हूँ और जैसी दोस्तों मैं इस music के उपर क्लिक किया तो यहाँ पर हमारे सामने start compress का option आ चुका है तो यहाँ पर दोस्तों मेरे ज्यादा टाइम लगेगा और वीडियो भी लंबी बन जाएगी तो चली अब बढ़ते हैं इस लिस्ट में हम अपने दूसरी application के उर तो दोस्तों इस लिस्ट में जो हमारी दूसरी application है इससे आप Google Play Store से बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हो इस application का नाम है फोटो कंप्रेसर तो चली मैं आपको बता देता हूं यह कौन सी application है तो आपको Google Play Store में जाना है और यहाँ पर फोटो कंप्रेस नाम से application को सर्च करना है सबसे उपर यह application आ जाएगी इस application का पूरा नाम है फोटो कंप्रेस 2.0 एड़ फ्री तो इस application को आपको अपने फोन में download कर लीजेगा नाम्लोड करने के अप्र तो इस application को आपको अपने फोन में ओपन नहीं करना सिंपली क्या करना है चली मैं आपको बता देता हूं तो हैं पर दोस्तों आपको जाना है पने file manager में जाना है यहां पर तो उपको के बिटन पर क्लिक करना है और जैसी दोस्तों आपको उपर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों जो compress का process है वो start हो जाता है यहाँ पर दोस्तों मैं इसे cancel कर देता हूँ क्योंकि यहाँ पर मैं अभी compress नहीं करूँगा लेकिन दोस्तों आप ज़रू से compress कर लीजेगा उसके बाद दोस्तों होगा क्या कि आपकी जो original photo file होगी उसको काफी कम MB में compress कर देगा और उस compress file को दोस्तों आप अपने phone में save करके रख सकते हैं और बागी original को delete मार सकते हैं इस तरीके से भी दोस्तों आप अपने phone के storage को बढ़ा सकते हैं इसके अलावा दोस्तों आपको तीसरी application की भी जुर्थ पड़ेगी तो यहाँ पर दोस्तों जो तीसरी application है इस application का आणा में width compact और यह application दोस्तों आपके video को compress करने में आपकी काफी ज़्यादा मदद करेगा तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने option आजाता है trim and compress का तो जैसी दोस्तों आप इसके उपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको 720p choose कर लेना है तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यह 700 insert mb की file थी वो insert mb में बदल चुका है उसके बाद दोस्तों आपको इस button पर क्लिक करना है यहाँ पर दोस्तों आपको save to gallery का option आ जाएगा और जैसी दोस्तों आप इसके उपर क्लिक करेंगे तो यह जो file है दोस्तों इहाँ पर compress होने के लिए तयार हो जाएगा दोस्तों इसमें काफी जादा time लगता है तो आपको थोड़ा सा इंतियार करना पड़ेगा तो इहाँ पर मैं इसे cancel कर देता हूँ यहाँ पर मैं compress नहीं करूँगा क्योंकि इसमें काफी जादा time लगेगा तो mp3 compress pro को download करने के लिए आपको search बार में type करना है यहाँ पर किसी भी browser को open कर लीजेगा उसके बाद आपको type करना है compress यहाँ पर मैं लिख देता हूँ compress इस के बाद आपको लिखना है MP3 उसके बाद आपको लिखना है pro उसके बाद लिखना है आपको apk और इसे search कर देना है और जैसी दोस्तु आप लेख सकते हैं आपके सामने काफी सारे website आजाएगे जहाँ पर दोस्त आपको इस website पर जाना है जहाँ पर लिखा है आप अपने फोन में फोटो को MP3 को वीडियो को कंप्रेस करके आप अपने फोन स्टोरिज को यहाँ पर बढ़ा सकते हैं तो उम्मीद करूंगो दोस्तों आपको तीनों अप्लिकेशन भहुत पसंद आये होंगे अगर पसंद आ गए हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिगा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिगा और इस वीडियो को अपने प्यार प्यारे दोस्तों के शेर भी जरू से कर दीजिगा तैंक यू